अधियों दोस्तों कैसे आप सभी मेर नाम अरजुन है और आज आपको दिखाने के लिए मेरे पास इस एक्सिट की एक्सिटि ए यह 1TB की ए और आप शाइज देख सकते हैं काफ चोटी एक्सिटी ए तो काफी कंपेक्ट है SSD है इसे मैंने मेरे MacBook Pro के लिए पर्चेस किया था और इसे यूज करते है मुझे काफ़ी टाइम हो चुका है आज इस फीडर में आपके साथ मेरा experience शेर करूंगा कि मुझे SSD कैसी लगी external storage की नीड आपको तब पढ़ती है तब आपके system में storage कम होती है जैसे मेरे MacBook Pro में 512GB है और जो मेरे काम है जैसे वीडरीटिंग का तो इसके लिए मुझे कम पढ़ जाती है तो मैंने यह अलग से पर्चेस की थी SSD पर्चेस करने से पहले भी आपको काफी चीज़े देखने पड़ती है जैसे इसकी पर्फॉमेंस कैसी है क्या यह स्पीड देती है रीड राइट की अगर आपकी रीड राइट स्पीड अच्छी होगी तो आप अपने system की फॉल पाउर को यूज कर पाएंगे सबी चीज़े आपको इस वीडियो में बताऊंगा पर अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्स्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाद दीजिए जिससे मैं जब भी ऐसे वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको पता लग जाए तो चले दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं आपको इसकी अंबॉक्सिंग दिखाता हूँ SSD का बॉक्स कुछ हिस्सरा का आता है यहाँ उपर सेंडिस का लोगो दे रखा है नीचे एक्स्ट्रीम पोर्टेबल SSD लिखा है जो कि इसका नाम है यह मैंने 1TB स्टोरिज के साथ मंगाई है इसके लावा इसमें आपको 500GB, 2 और 4TB की आप्शिन में मिलते हैं और बीच में SSD की फोटो दे रखी है यहाँ आप इसके maximum read और write speed देख सकते हैं जो कि 1050 MB per second की read speed है और 1000 MB per second की write speed है यह इस SSD का second version है जिसकी पहले वाली SSD से 2 गुने speed है यहाँ पर नीचे सेंडिस का logo दे रखा है इस सरफ इस SSD की side से photo दे रखी है बॉक्स के back side में इसकी कुछ details दे रखी है जिनके बारे में हम detail में आगे बात करेंगे यहाँ आप देखेंगे तो आपको इसकी MRP देखने को मिलेगी जो की 32,000 रुपे है पर Amazon पर मुझे 10,000 रुपे की मिली थी और इसे मैंने cash grow app का use करके purchase की थी तो मुझे extra cash back भी मिल गया था cash grow इंडिया की सबसे बड़ी cash back site है ज इसके लावा cash grow एक trusted app है क्योंकि इसको रतन टाटा ने भी funded किया है यह app दोनों Android और iPhone के आती है वीडियो description मैंने आपके लिए इसके link दे रखिये है अगर आप installation के time मेरा code Arjun T25 use करते हैं तो आपको instant 25 रुपीज का cash back भी मिल जाएगा app install करने के बाद जिस site से आपको shopping करनी है उसे search करने है और active cash button पर click कर देना है इसके बाद आप उस website के page पर चले जाएंगे जहां आप जैसे normal shopping करते हैं वैसे आपको shopping करनी है इसके बाद आपका cash back cash grow app के my earning section के अंदर show हो जाएगा यह SSD पांस साल की warranty के साथ आती है चलिए अ इसके box को खोल लेते हैं box खोलते ही अंदर से एक tray निकलती है जिसके अंदर इसके सबी contents है जिसमें सबसे उपर हमारी SSD रखी हुई है जो दिखने में बहुती ज्यादा प्यारी लग रही है SSD photo में देखकर मुझे काफी बड़ी लग रही थी पर actual में बहुती चोटी है जिस चोटी है पर काफी मोटी और अच्छी quality की दी गई है इसके बाद हमें एक USB C to A dongle मिलता है जिसके यूज़ करके आप इस SSD को दोनों USB C और USB A port के साथ यूज़ कर सकते हैं सबसे पहले SSD की design की बात करते हैं काफी compact सी SSD है और आप देख सकते हैं यह बिलकुल pocket friendly SSD है जिसके front side म यहाँ पर polycarbonate का यूज़ किया गया है जिसके उपर आपको dot matrix के जैसा pattern देखने हो मिलता है बीच में sendisk का logo दे रख है जो की engraved है और हाथ लगाने पर उठावा सा लगता है उपर corner में आपको carabiner loop लगाने का option मिलता है जिसके यूज़ करके आप इस SSD को safely अपने साथ या फ काफी rough and tough case इस SSD के उपर दिया गया है जो इसे काफी durable बनाता है पिछे भी यहाँ पर sendisk का logo दे रख है नीचे इसके storage capacity लिख है जो कि मेरे case में 1TB है यहाँ इसका नाम लिख है जो कि sendisk extreme portable SSD है नीचे इसका model number दे रख है इसके लावा यहाँ इसकी कुछ regulatory info दे रख है सब से pocket में कुछ रखा हुआ है अभी मैं यह apple की macbook pro यूज़ कर रहा हूँ इसी में मेरे सारी वीडियो एडिट करता हूँ और यह 512GB वाला model है इसकी 512GB storage भी वीडियो के कारण लगबग बढ़ने वाली है तो मुझे external drive की जरूद थी पर मैं यह सोच रहा था कि जब मैं external drive ले रहा हूँ तो ऐसे drive लेता हूँ जो fast हो और इसकी M1 chip की full power को use भी कर सके तो मैंने इस sendisk की 1TB SSD को लेने का सोचा ऐसे storage बढ़ाने को तो हम pen drive से ही बढ़ा सकते हैं पर इनकी speed 20-30 MB per second तक रहती है और इस speed से ना तो मैं मेरी files को direct drive से edit कर पाता और ना ही मैं Macbook की full power को use कर पात जिसे hard disk drive कहते हैं पर उसे भी मुझे वो performance नहीं मिल पाती हार्डिस्क और SSD में क्या फरक होता है कि hard disk में mechanical parts होते हैं जैसे इसमें एक disk और arm होता है जो disk होती है वो गुमती है तो इसमें data read और write होता है यह जैसे मेरे पास internal hard disk drive है तो इसका size काफी बढ़ा है पर external HDD में बहुत जादा रहते हैं पर solid state drive और SSD में ऐसा कोई डर्ड नहीं रहता है क्योंकि इसमें chips का use होता है data store करने के लिए बिल्कुल जैसे आपके phone में storage होती है तो यह अगर गिर भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं होती है जबकि hard disk गिर जाए तो खराब हो सकती है एक जो main key factor आता पर अगर आप external drive में SSD लेंगे तो आपको बहुत जादा अची speed मिलेगी इसलिए आपने कभी एक चीज़ notice की होगी जब आप macbook के base variant 256GB से 512GB पर जाते हैं तो सीधर 20,000 तक का फरक आता है वो इसलिए आता है कि इसके अंदर जो drive होते हैं वो बहुत जादा fast होते हैं जो SSD मै अगर आप solid state drive या SSD मिलेंगे तो आपको 8-10,000 रुपे तक मिलेगी तो दोस्तों यह सब थी कुछ knowledge की बाते हैं चलिए अब इस SSD का real life टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ अब जैसे मेरे पास यह macbook pro है तो इसमें USB-C का use होता है तो मुझे इसमें अलग से USB-A डोंगल लग करता हूँ कि एक कैसे काम करता है इसमें सबसे उपर दो मीटर दे रखे हैं जैसे left side में इसका right meter है और right side में इसका read meter है बीच में start button दे रखा है जिस पर click करते स्पीड test स्टार्ट हो जाता है इस पर फिर से click करके आप इस test को रोक सकते हैं उपर इसकी average speed आती है नीचे will it work में आप देख सकते हैं कि कौन से video formats इस drive के साथ काम कर सकते हैं जैसे macbook वाली SSD है तो इसमें 12K तक के video format सभी support करते हैं मतलब इस drive की speed इतनी है कि आप 12K raw video को अराम से read और write कर सकते हैं right side में आप इसकी अलग-अलग video format में read और write speed चेक कर सकते हैं जैसे black magic raw video में अगर आप full SD video को read और write करते हैं तो आपको 7000 MB per second तक की speed मिलती है चले अब इसकी settings में जाकर मैं target disk को change कर देता हूं हम इस sendisk की SSD का speed test करेंगे तो मैं यहां से select कर लेता हूं जिसमें आप देख सकते हैं मेरे projects की file भी पढ़ी है अब जैसे मैं start button पर click करूंगा तो इसका speed test होना शुरू हो जाएगा जैसे ही आप देख सकते हैं इसकी maximum write speed 731 MB per second तक चली गई है average write speed आती है 653.4 MB per second की ऐसे read में आप देख सकते हैं 760 तक maximum read speed गई है और final speed 760.8 MB per second की speed आई है जो कि इस drive के असाब से काफी ज्यादा अची speed आई है नीचे अगर आप देखेंगे तो almost सभी video format भी support कर र अब मैं आपको इस Macbook Pro की storage का speed test दिखाता हूँ और आप इसकी speed देखते रहे जाएंगे चले स्टार्ट बटन पर क्लिक करते हैं और ये इस Macbook की speed आ रही है write speed test तो instantly complete भी हो चुका है जो कि 2198 MB per second की इसमे write speed आई है और 2957 की इसमे read speed आई है नीचे आप देख सकते हैं सभी video formats में tick लगे हैं और right side में आप इसकी सभी video formats की speed भी देख सकते हैं जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि rate का difference होगा तो speed का फरकाएगा तो solid state drive में आप खुद देख सकते हैं कि कितनी जादे speed possible है अब मेरे पास ये एक Kingston की internal SSD भी पढ़ी है जो की 2.5 inch की है और ये 240 GB की है इ इसकी size sendis की SSD से थोड़ी सी बड़ी है क्योंकि ये internal SSD है पर मोटा इनकी लगबग सेम है अब अगर इसका मैं speed test करके आपको दिखाऊं तो मुझे इसे macbook से connect करनी पड़ेगी पर क्योंकि ये internal SSD है तो ये direct connect नहीं होगी तो मुझे इसे इस enclosure में लगाना पड़ेगा फिर मैं से इसके साथ use कर सकता हूँ enclosure में लगाने के बाद मैं इसे उपर से बंद कर दूँगा फिर इसकी केबल की एक side को इस enclosure से connect करूँगा और दूसरे side को मैं Macbook से connect कर दूँगा पर दूसरे side में USB A है तो मैं USB A to C dongle यूज़ करूँगा जिस समय से Macbook से connect कर पाऊंगा चलिए अ इस SSD को इस software में select कर लेते हैं अब start button पर click करते ही इस Kingston वाली SSD की speed इसमें show होगी जो कि आप देख सकते हैं maximum 160 MB पर second तक गई है और इसका speed test होने में भी काफी time लग रहा है तो जैसा आपने देखा इसका speed test हो चुका है और इस SSD के मुकाबले में इसकी काफी कम speed आई है एक कार copy paste test करके देखते हैं मान लीजिए test करने के लिए मैं ये file लेता हूँ और इसकी मैं आपको info दिखा देता हूँ कि इसकी size कितनी है जैसे कि आप देख सकते हैं ये 5 GB के आसपास file है चलिए सबसे पहले इसे Kingston वाली SSD में copy करते हैं जैसा आप देख सकते हैं copy start हो चुकी है और less तो दोस्तों पूरी file copy होने में 42 second का time लगा चलिए अब इसी same file को इस sendisk वाली SSD में copy करते हैं और देखते हैं कितनी देर लगती है अब जैसा आप देख सकते हैं कितनी तेजी speed है सिर्फ 5 second के अंदर पूरी 5 GB की file transfer हो गई तो इस वाली SSD से काफी ज्यादा अच्छी speed मुझे इस sendisk वाली SSD से मिल रही है अब मैं आपको इस sendisk की SSD का Macbook की SSD से comparison दिखाता हूँ उसी same file को मैं Downloads वाल्डर से copy करता हूँ और Macbook के desktop पर जाके paste करता हूँ बिल्कुल instantly पूरी 5 GB की file desktop पर copy हो चुकी है तो देखा आपने क्याला जाब speed Macbook की drive की है तो दोस्तों मैंने आपको almost सभी चीजें इस वीडियो में बता दिया है और सेंडिस के SSD से ही मैं आप वीडियो एडिटिंग करता हूँ मुझे price के ऐसाब से ही बहुत ज़्यादा पसंद आई अगर आप external SSD लेने की सोच रहे हैं तो आप इसे जरूर ले सकते हैं अगर आप इस वीडियो को अभी तक देख रहे हैं तो आपके लिए मेरे पास 500 रुपे के 5 Amazon voucher है जिने जीतने के लिए आपको बस cash करो एपको अपने phone में डाउनलोड करके मेरे code को use करना है फिर आपको इस एप के तुरू एक transaction करनी है चाहें आप स्वेगी से खाना order करो या फिर Amazon से phone अगर आपका order cancel नहीं होगा तो पहले पांच उजर्स को 500 रुपे के Amazon voucher मिल जाएंगे तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था अगर आप इस SSD को purchase करना चाहते हैं तो वीडियो की description में इसकी link दे रुखिया है आप चाहें तो वहाँ से purchase कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को like कर दीजे और चैनल को subscribe करके bell icon को दबाद दीजे जिससे मैं जब भी ऐसी वीडियो upload करूँ तो आपको पता लग जाए और आपको वी questions है तो आप मुझे Instagram पर follower के भी पूछ सकते हैं मैं आप सब की reply देने कोशिश करता हूँ फिर मिलूँगा आप से अगले वीडियो में इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद